कैसे हो दोस्तों, सब अच्छे हो गए जी? लेक्चर तीन की बात करते हैं आज हम। लेकिन जी Blood Relation में अगर टाइप्स ऑफ पैटर्न की हम बात करते हैं, तीन टाइप्स के पैटर्न बनते हैं। नंबर एक पजल फॉर्म, नंबर दो बनता है भाई कोडेड रिलेशन में, नंबर तीन pointing form. Pointing form exam में कभी भी बैंकिंग में नहीं आया है। बैंकिंग के एग्जाम में दो ही पैटर्न आते हैं बैंकिंग में, पजल फॉर्म से और कोडेड रिलेशनशिप से। लेकिन अगर इसको छोड़कर किसी भी एग्जाम की बात कर लूं मैं, बैंकिंग को छोड़कर हर एक एग्जाम में आते हैं तीनों ही टाइप, यानी पॉइंटिंग फॉर्म भी उसमें ऐड होता है। यानी 47 जो पैटर्न यानी टाइप होते हैं वो सभी पूछे जाते हैं। 18 जो टाइप आते हैं वो बैंकिंग में आते हैं। तो दोस्तों देखते हैं, आज थोड़ा सा स्पीड करेंगे, थोड़ा सा स्पीड से भाई कैसे करेंगे आज थोड़ा सा, यानी ये चार से पांच क्वेश्चन हमने पूरे कंप्लीट कर लिए थे। आज बात करते हैं भाई छह, क्या है क्वेश्चन छह, पांच ही अच्छे हैं, छह, छह की ही बात करते हैं भाई। छठवां क्वेश्चन है, उसने कहा है read the following information and carefully to answer these question. इन प्रश्नों के उत्तर के लिए निम्नलिखित जानकारी सावधानी पूर्वक पढ़े और इसको समझेंगे। यानी ये जो होगा ये गिवन होगा आपके एग्जाम में। फिर यानी क्वेश्चन कहाँ है, ये रहा है भाई क्वेश्चन। देखो जल्दी से थोड़ा सा फास्ट करेंगे आज, थोड़ा सी आपकी भी मुझे क्या है भाई, उसने कहा है देखो P at the rate Q, ये क्वेश्चन है P at the rate Q. यानी देखो वहां पे क्या होगा, जो दिया होगा गिवन एग्जाम में डायरेक्शन के अकॉर्डिंग, वहां पे होगा ए एट the rate Q, यानी A at the rate sorry B, ये दिया हुआ है। तो इसका मतलब एक्चुअल में ए नहीं है, पी पढ़ेंगे हम, बी को हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों, डॉलर पढ़ेंगे। बस ये बात का आपको ध्यान रखना है, बहुत छोटी सी बात है। यानी पी एट द रेट क्यों, जल्दी से देखेंगे कहां पे है, ये रहा जी, इसको पढ़ो पी, इसको पढ़ेंगे बी को क्यों। यानी इसने कहा है एक्चुअल में P at the rate Q means A is husband of क्या है, यानी पी यहाँ पे क्या है, ए की जगह पी, बी की जगह क्या है भाई क्यों, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो यानी पी क्यों के पति है, पी पति है, किसके पति है भाई क्यों के, अगर पति है प्लस का साइन और बीच में लगा देंगे सर के लिए क्यों को, तभी तो शादी करेगा। फिर देखो अब क्यों और डॉलर एम, क्यों डॉलर वाले में चलो, डॉलर कहाँ पे, ये है ए क्या है क्यों, और ये है एम, यानी क्यू एम की मां है, क्यू मां होगी किसकी भाई एम की, एम के जेंडर का हमें नहीं पता दोस्तों। फिर देखते हैं एम, ये रहा जी एम हैज टी, पीछे चलो एम हैज टी, ये रहा जी एम और ये है बी यानी टी, यानी एम टी के पिता है। एम पिता है किसके, इस टी के, क्योंकि टी के जेंडर का भी हमें नहीं पता है। यानी ये तो हो आप, आपके पिता और पिता के माता पिता ऊपर, बस समझ लो अपने ऊपर लेके आप आंसर जल्दी से दे सकते हो। कैसे भाई, उसने कहा है पी का टी से क्या संबंध है। देखो पी, ये पी कह रहा है कि इस टी से कि मैं तुम्हारा क्या लगा। भाई देखो जो हमारे, देखो ये पिता, ये हमारी माता, इनके हो गए हमारे पिताजी, पिताजी के हुए हम, यानी जो हमसे पूछेंगे हमारे पिता के पिता तो हमारे क्या हो गए, दादा हो गए, या ऑप्शन में है भाई दादा। देखो जी नानी हो नहीं सकती, दादा ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई, छठवां क्वेश्चन हो गया, छठवां, सातवां क्वेश्चन, जी डॉलर एम, पीछे पढ़ो फिर चलते हैं भाई। डॉलर कहाँ है, इसको ए को पढ़ो जी और बी को पढ़ो एम, यानी जी डॉलर एम बन गया। इसका मतलब इसको हटा दो, इसको रब करते हैं, यानी जी एम की मां है। देखो जी मां है किसकी भाई, एम, एम के हमें जेंडर का नहीं पता। फिर देखते हैं सातवां क्वेश्चन, एम के यानी M, M at the rate K, चलो एम एट द रेट के भाई देखते हैं एट द रेट कहां पे है, ये रहा जी, ए को पढ़ो एम, इसको बी को पढ़ो के, यानी एम के के पति हैं, हाँ है ना, इसको पढ़ेंगे एम और इसको पढ़ेंगे बी को के, एम के के पति है, एम पति है दोस्तों, किसके पति है, इस के के, के को सर्किल में। अब उसने क्या कहा है, जल्दी से आप आंसर दे सकते हो। कैसे दे सकते हो भाई, आपने कहा है, इसने कहा है के का जी से क्या संबंध है, के का जी से क्या संबंध है, ये के का जी से, यानी के पूछ रहा है इस जी से कि मैं तुम्हारा क्या लगा, या कहेंगी बेटी, और या कहे कि जी का के से क्या संबंध है, ये कहेंगे हम लगी तुम्हारी क्या भाई माता। यानी यही तो है, बस थोड़ा सा बस इसी चीज का ध्यान रखना है। इस जी से इस के ने पूछा है, इस के ने, तो जी की के क्या लगी भाई, ये हमारी माता, माता के पुत्र, पुत्र की शादी होगी किसके, ए नाम के नाम की लड़की से, यानी जो हमारी आपके बहू होगी, आपकी बहू होगी, वो आपकी माता की क्या लगेगी, वो आपकी माता कहेगी कि ये हमारी जो पत्नी है, हमारी पत्नी हमारी माता जी की बहू हुई, तो बहू क्या ऑप्शन में है, आप कहेंगे कि सर बेटी नहीं है, चाची भी नहीं है, बहू है, ये रहा जी डॉटर इन लो बहू। देखो जल्दी से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आठवां, यानी F dollar D, F dollar D, F की जगह ए होगा वहां पे और डी की जगह बी, यानी ए और बी में एफ और डी क्या करना है, उसी के अंदर एफ डॉलर डी है ना, F at the rate D, F at the rate D, at the F बी को पढ़ो डी, यानी एफ डी के पति है, इसको रब करो, एफ पति है किसके भाई, डी के, डी के पति है। सर्किल में भाई मेरी तबीयत हो रही है आज बहुत ज्यादा खराब, बहुत ज्यादा खराब हो रखी है आज तबीयत मेरी, थोड़ा सा आप मैनेज कर सकते हो। मेरी तबीयत जो है आज बहुत ज्यादा खराब है दोस्तों, लेकिन आपका प्यार खींच लाया आज मुझे। डी क्या है भाई, डी परसेंटेज के, डी के परसेंटेज है ये राजी, इसको डी परसेंटेज बी को पढ़ो के, इसका मतलब क्या है भाई, यानी एक्चुअल में ए की जगह डी होगा और बी की जगह एक्चुअल में के होगा, यानी डी के की बेटी है, डी बेटी है किसकी, के की, के के हमें जेंडर का नहीं पता कि ये क्या है भाई, माता भी हो सकते हैं डी के और जी भैया पिता भी हो सकते हैं मेरे दोस्त। यानी कि के हैज एच को पढ़ो जल्दी से, के हैज एच को, के हैज एच, के एच हैज, ये रहा जी के, बी को पढ़ो एच, यानी आप कहेंगे कि सर के एच के पिता है, यानी के पिता है किसके, इस एच के। अब एच के जेंडर का नहीं पता है, यानी एच क्या हो सकती है भाई, के की लड़की भी हो सकती है और लड़का भी हो सकता है, यानी डी और एच भाई बहन भी हो सकते हैं, दोनों बहनें भी हो सकती है, ये है बात। और दोनों बहनें भी हो सकती है, भाई बहन भी हो सकते हैं। यानी के के कितने, कितने बच्चे हैं, दो बच्चे हैं। अब पूछा क्या है, आप बहुत अच्छे से जवाब दे पाएंगे। कहाँ है भाई आठवां, उसने कहा है कि एफ एच से किस प्रकार संबंधित है, एफ, एफ एच से किस प्रकार संबंधित है, यानी डी, यानी इसकी एच की बहन से शादी की हुई है इस एफ नाम के व्यक्ति ने, और जी जो डी का भाई भी हो सकता है बहन भी हो सकती है, इससे पूछा है। ये क्या हुआ जी, इसका एच का एफ ने पूछा था, ये कहेगा कि मैं आपका लगा जी जी जा, जीजा, क्या हुआ जीजा। आठवां क्वेश्चन है था भाई जीजा, भाभी तो हो नहीं सकती मेरे दोस्त, बहन भी नहीं हो सकती, ऑप्शन डी जीजा हो सकता है, हो सकता नहीं होगा ही।